तो लास्ट क्लास में बच्चों तुम लोगों को ना आ, मैंने कॉफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन पढ़ाया था और उसमें फिर एक क्वेश्चन कराया था। और कॉफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन का क्वेश्चन कराने के बाद अगर तुम्हें याद हो तो मैंने आपको कुछ क्वेश्चन दिए थे। एक तो ऊपर जो क्वेश्चन निकल गया वो दिया था, उसके अलावा भी क्वेश्चन दिया था जो आपके आंखों के सामने इस समय है, अगर देखें आप, ठीक है। Particle is released from rest, find the total distance traveled by the ball till last collision. ये अपना क्वेश्चन था अगर आपको याद हो तो, ठीक। तो शुरू करते हैं बच्चों। सबसे पहले बार में वो एच डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। अच्छा, तो कितनी वेलोसिटी से टकराएगा? रूट टू जी एस से टकराएगा, टकराएगा। कुछ बच्चों ने आंसर दिया, शाबाश आर्यन राज, चिरंजीव, बहुत बढ़िया। Under root two G H इतनी वेलोसिटी से टकराएगा, ठीक है। अब इसकी ई टाइम्स वेलोसिटी से वापस लौट जाएगा, इसकी ई टाइम्स वेलोसिटी से वापस लौट जाएगा, इसकी ई टाइम्स वेलोसिटी से वापस लौट जाएगा, ठीक है। ये तो पता था ना, तो E times under root two G से वापस लौटा। अच्छा, अब कितनी हाइट तक जाएगा बच्चों? तो हमें पता है मैक्सिमम हाइट कैसे निकालते हैं, फाइनल वेलोसिटी को जीरो कर देते हैं और v square minus two G H dash, तो एच डैश की वैल्यू कितनी आ जाएगी, E square two G H upon two G. तो ये आ जाता है, एच डैश की वैल्यू आ जाती है ई स्क्वायर एच, ठीक। अच्छा, अब हम आगे बढ़ते हैं। पहली बार एच, अगली बार ई स्क्वायर एच जाना, ई स्क्वायर एच आना, अगली बार ई की पावर फोर एच जाना, ई की पावर फोर एच आना, ठीक, सही है बच्चों, क्लियर। अच्छा जी, अब हम लोग इसको लगातार अगर ऐड करें तो क्या मैं कह सकता हूं ई स्क्वायर एच जाना और ई स्क्वायर एच आना, ये दो बार होगा। ई की पावर फोर एच जाना और ई की पावर फोर एच ये दो बार होगा। ई की पावर सिक्स एच, ई की पावर सिक्स एच ये दो बार होगा। ई की पावर एट एच, ई की पावर एट एच ये दो बार होगा। इस तरीके से आगे बढ़ता चला जाएगा, लेकिन पहला वाला एच तो एक ही बार होगा ना, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो total H T, H T लिख रहा हूं, equals to H plus twice of E square H plus twice of E की power four H plus twice of E की power six H and so on, ठीक। अच्छा, H plus two E square H को अगर मैं कॉमन ले लूं, एच के बाद एच, एच प्लस और two square E square H को कॉमन ले लूं पूरी सीरीज से, तो ये बनता है one plus E square plus E की पावर फोर प्लस ई की पावर सिक्स एंड सो ऑन, ठीक है, यही बनता है। अच्छा, अब इसकी वैल्यू लिखते हैं। तो एच टी, इसकी वैल्यू कितनी आती है बच्चा पार्टी? इसकी वैल्यू आती है H plus two E square H, और उस सीरीज की वैल्यू देखो, फर्स्ट टर्म क्या है वन, वन अपॉन, याद है क्या बताया गया आपको, A upon one minus R, तो वन माइनस आर, ये आ गया भाई, ठीक, ये आ गई कहानी भाई। तो one upon one minus R, R की वैल्यू कितनी है यहाँ पर, ई स्क्वायर है। अब यहां से हमने एच कॉमन लिया, one minus E square plus two E square upon one minus E square, जिसकी वैल्यू आती है H one plus E square upon one minus E square. चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये है फाइनल आंसर बच्चों, जिनका भी आया था उनको बधाई हो, जिनका नहीं आया था उनको भी बधाई हो कि उन्हें अपनी गलती पता चल गई। ठीक है, आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक स्पेशल टॉपिक बहुत ही शानदार, और वो क्या है, वो है system of two particles. System नहीं, इसकी हेडिंग डालते हैं अपन लोग, kinetic energy of system of two particles particles in center of mass frame, center of mass frame, in center of mass frame, center of mass के फ्रेम में kinetic energy two particle system की। मतलब ये मतलब देख ये है कि अगर एक एम वन मास का पार्टिकल है, वी वन वेलोसिटी से मान लीजिए जा रहा है, दूसरा पार्टिकल है एम टू मास का बच्चों, और वो वी टू वेलोसिटी से जा रहा है, ठीक है। तो अगर मैं Centre Of Mass की वेलोसिटी की बात करूं तो वो V C equals to M one V one plus M two V two upon M one plus M two, ये Centre Of Mass की वेलोसिटी होगी, ठीक, ओके। अब velocity of one with in centre of mass frame अगर निकालें तो हम बता सकते हैं सारी चीज़ें, लेकिन मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, kinetic energy K in centre of mass frame, in centre of mass frame जो की वैल्यू जो होती है वो होती है half mu V relative square, जहां पर म्यू की वैल्यू होती है M one M two upon M one plus M two बच्चों, और वी रिलेटिव की वैल्यू होती है V one vector minus V two vector. ठीक, आपको क्या करना है, प्रूफ करना है। चलिए शुरू हो जाइए और इसको प्रूफ करके दिखाइए मेरे को। रिड्यूस्ड मास कॉन्सेप्ट नाम की कोई भी चीज आपको अप्लाई नहीं करनी है, आपको प्रूफ करना है कि Centre Of Mass के फ्रेम में ये ही एक्सप्रेशन आएगा। ये मेरी चाहत है, शुरू हो जाइए।
हाँ जी भाई साहब, तो कितने लोगों ने कर दिया? तो हो मैंने तो देखा ही नहीं कितने लोगों का आ गया आंसर। देखे तो जरा तुम भाई का मजा। डन। हम्म, कितने लोगों का डन है भाई? इजी था। ओके चलिए कोई बात नहीं, देखते हैं। वी वन सी पहले वेलोसिटी निकालते हैं, नहीं हुआ कोई बात नहीं, पूरा बताएंगे सर आपको बच्चा, टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। वी वन सी बराबर V one minus V C, V two C बराबर V two minus V C, ठीक बच्चा, ये क्लियर है। अच्छा, अब हमने कहा कि गुरुजी काइनेटिक एनर्जी हमें Centre Of Mass के फ्रेम में चाहिए, तो हम लिखेंगे पहले वाले की, पहले पार्टिकल की half M one V one C square, V one C square, ये लिखेंगे ना, ठीक। अच्छा, इसको हम क्या बोल सकते हैं कि half M one V one C की वैल्यू जब हमने डाली तो जरा इस वैल्यू को पहले समझते हैं आती क्या है। V two minus M one V one, V two minus M one V one plus M two V two upon M one plus M two, क्योंकि ये वी सी की वैल्यू है, ठीक है बच्चों। जरा इसको सॉल्व करते हैं, देखते हैं कितना आता है। तो मैं ऊपर कर देता हूँ क्योंकि मेरे सर के नीचे आ जाएगा ये, ठीक है बेटा, मना कर दिया ना प्रियांशु। तो वी वन सी की वैल्यू, वी टू सी की वैल्यू कर लेते हैं, चलो वी टू सी की देख लेते हैं। वी टू सी की वैल्यू बच्चों कितनी आएगी, M one plus M two को वी टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा M one V two plus M two V two minus M one V one minus M two V two upon M one plus M two. अब यहाँ से अगर हम देखें तो एम टू और वी टू हो रहे हैं कैंसिल, और वी टू सी की वैल्यू क्या आ रही है बच्चों, वी टू सी की वैल्यू आ रही है M two my M sorry M one V two minus V one upon M one plus M two. Check कर लीजिए, ये वी टू सी की वैल्यू आ गई, देख लीजिए भाई, कोई डाउट हो तो पूछिए।
ठीक है, तो जरा हम अगर वी टू सी की वैल्यू तो देख करके, इस एक्सप्रेशन को देख करके वी वन सी की वैल्यू भी बता सकते हैं हम लोग, क्या होगी बोलो। अगर वी टू सी की वैल्यू में ऊपर एम वन आ रहा है तो वी वन सी की वैल्यू में ऊपर एम टू आएगा, V V one minus V two आएगा upon M one plus M two आएगा। ठीक है, चलिए अब हम शुरू करते हैं। M one V one C का स्क्वायर, पूरी की पूरी सीधा सीधा काइनेटिक एनर्जी लिखते हैं बच्चों। ठीक है, के बराबर half M one into V one C का स्क्वायर, तो एम टू स्क्वायर, उसको मैं वी रिलेटिव लिख देता हूँ, V one minus V C या V two V two minus V one या V one minus V two, दोनों ही वी रिलेटिव होंगे, मैग्नीट्यूड वाइज सेम होंगे, upon M one plus M two का होल स्क्वायर। ठीक है, प्लस हाफ, चलिए एम टू सेकेंड वाले की काइनेटिक एनर्जी, उसमें आएगा M one square V relative square divided by M one plus M two का होल स्क्वायर, ये आ गया। अच्छा, अब टोटल काइनेटिक एनर्जी भी आते हैं। टोटल काइनेटिक एनर्जी के की वैल्यू हाफ, यहाँ से अगर देखें तो कॉमन अगर क्या आ रहा है, ये आ रहा है common M one M two V relative square upon M one plus M two का होल स्क्वायर। देख लीजिए भाई क्या आ रहा है, हाफ, ये एम वन एम टू यहाँ से कॉमन लिया, M one plus M two का होल स्क्वायर कॉमन लिया, वी रिलेटिव स्क्वायर। अब चूंकि यहाँ से एम वन एम टू बच्चों कॉमन लिया है ना मैंने, तो इसमें एम टू बचेगा और इसमें एम वन बचेगा, तो ऊपर क्या आएगा बच्चा पार्टी, ऊपर आ जाएगा और क्या बचेगा M one plus M two, जो कि कैंसिल हो जाएगा यहाँ से। यहाँ क्या बचा, half M one M two upon M one plus M two V relative का स्क्वायर। ये देखिए साहब जो हम चाह रहे थे, half mu V relative square, V R square का मतलब V relative square, same expression आ गया। ठीक है, और अगर ये एक्सप्रेशन आ गया है तो हम इसका क्या फ़ायदा उठा सकते हैं गुरुदेव? मैं कहा बिल्कुल उठा सकते हैं कि कैसे, कि देखते जाइए कैसे हम उठाएंगे। आज के बाद हम टू पार्टिकल सिस्टम की काइनेटिक एनर्जी, ध्यान से सुनिएगा जरा बच्चों, kinetic energy, kinetic energy of two particle system, two particle system की क्या लिखेंगे, मैं याद दिलाता हूँ, ध्यान से सुनना। हमने कहा था kinetic energy of any bodies, kinetic energy of in kinetic energy of system in centre of mass frame plus half total mass into VC square. अब ये आपको याद है तो अच्छी बात है, नहीं याद है तो नालायक हो एक नंबर के।
ठीक है ना। आज हमने इसकी वैल्यू टू पार्टिकल सिस्टम के लिए निकाल ली है, तो हम कहेंगे half m one plus m two V C square plus half mu V relative square. देखना कितना फायदा होने वाला है बच्चों, कैसे कैसे क्वेश्चन कितनी आसानी से होने वाले हैं। कुछ क्वेश्चंस देखते हैं सिर्फ इसके एप्लीकेशन पर बेस्ड, ठीक है। तो क्वेश्चन वन, मज़ा आने वाला है अभी। मान लीजिए ये एक ब्लॉक एम वन मास का है और दूसरा ब्लॉक है बच्चों एम टू मास का, उससे स्प्रिंग जुड़ी हुई है, ठीक है। अच्छा, अब क्या हुआ कि ये भाई साहब जो है वी नॉट वेलोसिटी से फेंके गए, फेंक दिया इनको, ठीक। आपसे पूछा जा रहा है फाइंड, ये पहले भी क्वेश्चन किया है, ध्यान रखना, find maximum compression in the spring, find maximum compression in the spring. ये क्वेश्चन हमसे पूछा जा रहा है कि स्प्रिंग में मैक्सिमम कंप्रेशन कितना होगा, ये बताइए। मैं कहा ठीक भाई साहब, ये बताइए जिस समय मैक्सिमम कंप्रेशन होगा क्या हम ये कह सकते हैं कि उस समय दोनों के दोनों कॉमन वेलोसिटी से चल रहे होंगे और वो common velocity centre of mass की वेलोसिटी ही होगी। मतलब यहाँ वीसी में C stands for both common भी और Centre Of Mass भी। कि वो कैसे गुरुदेव? कि वो ऐसे भैया कि अगर दो लोग सेम वेलोसिटी से जा रहे हैं तो ऐसा हो सकता है कि उनका Centre Of Mass उनसे आगे भाग जाए, कि मैं दौड़ रहा हूँ मेरा Centre Of Mass और मेरे से आगे निकल गया, या मेरा Centre Of Mass मुझसे पीछे रह गया। ये पॉसिबल है क्या बच्चा? नहीं पॉसिबल है, है ना। तो वीसी ही तो Centre Of Mass भी होगा। अच्छा, अब ध्यान से सुनना बच्चों, इस समय टोटल मैकेनिकल एनर्जी लिखते हैं हाफ एम वन, ऐसे नहीं लिखते हैं जैसे हमने बोला था वैसे लिखते हैं, half total M V C square plus half mu M one M two upon M one plus M two initial वाली V relative, initial V relative देखो बेटा, इसकी we not है, इसकी जीरो है, तो we not square यही रिलेटिव हो जाएगी, इसका स्क्वायर कर दिया बराबर। फाइनल देखते हैं, फाइनल में रिलेटिव वेलोसिटी बोलिए, अगर दोनों वीसी से चल रहे हैं तो जीरो हो जाएगी रिलेटिव वेलोसिटी। अच्छा, तो हम क्या लिखेंगे, half M one M two upon M one plus M two into V relative square, ठीक, plus half total mass into V C square. लेकिन इस समय we relative zero है क्योंकि दोनों सेम वेलोसिटी से चल रहे हैं, और half M V C square दोनों साइड से कैंसिल हो जाएगा, ठीक। एक चीज भूल गया मैं, इधर potential energy of the spring लिखना, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी तो सेम नहीं होती है। क्या चीज़ कंजर्व रहती है? मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व होती है या फिर केवल kinetic energy? Mechanical energy conserve रहेगी, ठीक। तो यहाँ से हमारी इक्वेशन आ गई, हाफ से हाफ कैंसिल और सीधा x की वैल्यू आ जाती है कि कितनी आ जाती है भैया, कि देख लीजिए कितनी आ जाती है, m one m two upon k times m one plus m two V naught. ये है आंसर। क्या भैया समझ में आया कि नहीं आया? अच्छा चलो और एक क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। एक पार्टिकल को, ये एक वेज है मान लीजिए, ये एक वेज है, बहुत बढ़िया सा कॉन्सेप्ट इसको समझ लेते हैं, इसके बहुत मल्टीपल यूज हैं एक्चुअली में। यहाँ से एक स्मॉल एम आ रहा है, इसको वी नॉट वेलोसिटी से मैंने फेंक दिया, ठीक। अच्छा अब वी नॉट वेलोसिटी से फेंकने से क्या हुआ, ये रेस्ट पर है बच्चों और ये वी नॉट से फेंका गया। आपसे पूछा गया find maximum height of block on wedge. तो क्या होगा बच्चों, जब ये ब्लॉक और ये स्मॉल एम ये दोनों साथ साथ चल रहे हैं, ठीक, तो दोनों केस में काइनेटिक एनर्जी का वो वाला फॉर्मूला लगाइए, half m v c square plus half mu v relative square. ये फॉर्मूला लगाइए, पोटेंशियल एनर्जी को जोड़ दीजिए इनिशियल सिचुएशन में और फाइनल सिचुएशन में, और लिखिए और बताइए हाइट कितनी आ रही है। चलिए शुरू हो जाइए। मैक्सिमम हाइट के केस में दोनों सेम वेलोसिटी से चल रहे होंगे, ये मैं पहले ही बता चुका हूँ, नहीं पता तो वो वीडियो देख लीजिए, उससे समझ में आ जाएगा। अभी तो फिलहाल इस बात का यूज कर लीजिए कि मैक्सिमम वेलोसिटी के समय दोनों साथ साथ चल रहे होंगे। रोनित क्या रिपीट करना है बच्चा?
क्लास चल रही है। अगर हम देखें तो half M total M V C square plus half small m capital M upon small m plus capital M V relative square, ठीक है। इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, वी रिलेटिव स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, वी नॉट ही है शायद, क्योंकि वेज तो चल नहीं रहा है। फिर उसके बाद half M V C square, क्योंकि दोनों केस में सेंटर वी सी सेम क्यों होगा बच्चों बताओ, क्योंकि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में मोमेंटम कंजर्व रहेगा और स्टार्टिंग में भी Centre Of Mass की वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल होगी। कि क्यों होगी गुरुजी? क्योंकि Centre Of Mass की वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है M one V one plus M two V two upon M one plus M two, ठीक है। इसकी वेलोसिटी जीरो है बच्चों और इसकी हॉरिजॉन्टल है, तो बताइए अगर ये जीरो है और ये हॉरिजॉन्टल है तो ये हॉरिजॉन्टल होगा ना। अच्छा, फिर जब दोनों सेम वेलोसिटी से चल रहे हैं तो भी दोनों की वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल है। इसका मतलब ये हुआ कि Centre Of Mass की इनिशियल वेलोसिटी और Centre Of Mass की फाइनल वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल है, और हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में मोमेंटम कंजर्व है। ये हम पहले ही समझ चुके हैं कि क्यों कंजर्व है, क्योंकि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा है। Sigma F external in which direction, horizontal direction, ठीक है, जीरो है। किस पर? पूरे सिस्टम पर। कौन सा सिस्टम? वेज प्लस ब्लॉक, ठीक बच्चा। तो इसलिए half M V C square ये कैंसिल होने वाला है और बाद में रिलेटिव वेलोसिटी जीरो है, लेकिन पोटेंशियल एनर्जी है। तो ये और ये हो गया कैंसिल, और देखें तो खट से एच की वैल्यू आ चुकी है और वो वैल्यू है V naught square upon two M plus M G. ये है आंसर, कैपिटल एम का मल्टीप्लाई ऊपर है, ये उसका आंसर है। रोटेशन बेटा नेक्स्ट वीक स्टार्ट हो जाएगा डीएस बाबू, ठीक है, नेक्स्ट वीक रोटेशन स्टार्ट हो जाएगा। क्या समझ में आया भाई ओपी सर? चलिए हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है, और हम एक क्वेश्चन और करेंगे बेहतर समझने के लिए और चैलेंज करते हैं आपको, देखते हैं कितने बच्चे कर पाते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन वह है कुछ ऐसा कि ये एक प्लैंक है इसका मास है कैपिटल एम, इस पर रखा है ब्लॉक मास एम का, स्मॉल एम का, ठीक है। अच्छा, बहुत लंबा प्लैंक है ये, ठीक। यहाँ फ्रिक्शन कोएफिशिएंट म्यू है। अब मैंने क्या किया बच्चों, पूरा सिस्टम रेस्ट पे है अभी, ठीक है। अब ऊपर वाले एम को वी नॉट वेलोसिटी से मैंने फेंका, कैपिटल एम को रेस्ट पर रहने दिया, लेकिन कैपिटल एम के ऊपर स्मॉल एम को खड़ाक से वी नॉट वेलोसिटी ऐसे दे दी, ठीक। और नीचे वाला प्लैंक सफिशिएंटली लॉन्ग है, ये फ्रिक्शनलेस है, यहाँ म्यू जीरो है और ऊपर का म्यू दिया हुआ है। तो फाइंड डिस्टेंस, अच्छा क्वेश्चन है ये, travelled by block on the plank, on the plank obviously relative to plank, ठीक है। ठीक है बच्चों, शुरू करें। ये मेरा फेवरेट क्वेश्चन है और देखते हैं कौन-कौन सही कर पाता है, ठीक है। तो मान लेते हैं, इसका एक तरीका मैं पहले बता चुका हूँ, ये क्वेश्चन पहले ही सॉल्व कर चुका हूँ, ध्यान रखिएगा, तो बहुत हीरो मत बनिएगा क्योंकि मैं बता चुका हूँ एक बार, और आज मैं दूसरे मेथड से बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये बताइए सबसे पहली चीज़ कि इनिशियली और फाइनली अगर मैं, आ, सिस्टम लूँ एम प्लस एम को, तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फोर्स जीरो है। क्यों? क्योंकि यहाँ का म्यू जीरो है। इसका मतलब हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन का मोमेंटम बराबर होगा। और मोमेंटम होता क्या है? टोटल मोमेंटम किसी भी सिस्टम का टोटल मास इंटू वीसी। तो वीसी इनिशियल बराबर वीसी फाइनल होगा, इस बात को जान लीजिए, ठीक है। उसका नाम चूंकि इनिशियल और फाइनल सेम है तो वीसी रखते हैं। फाइनली ये ब्लॉक क्या करेगा पता है आपको? स्लिप करते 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 एक ऐसा समय आएगा जब दोनों साथ साथ कॉमन वेलोसिटी वीसी से चल रहे होंगे। दोनों ब्लॉक साथ साथ कॉमन वेलोसिटी वीसी से चल रहे होंगे, ठीक है। ऐसा एक समय होगा, उसके बाद रिलेटिव स्लिपिंग बंद हो जाएगी। मैं कहा बढ़िया, मैं कहा अब मैं अप्लाई करने जा रहा हूँ वर्क एनर्जी थ्योरम, ठीक है। चेंज इन काइनेटिक एनर्जी की बात करूँ तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी में half total mass into VC square का टर्म इनिशियल और फाइनल में आने के कारण इसका चेंज जीरो आएगा।
भाई दो टर्म होते हैं बच्चों, एक होता है half M V C square और दूसरा होता है half mu V relative square. तो ये इसका डिफरेंस तो जीरो आ जाएगा। अब इसका डिफरेंस देखना है, इसका डिफरेंस देखते हैं, फाइनल कितना है, जीरो। क्यों? रिलेटिव वेलोसिटी फाइनली कुछ है ही नहीं क्योंकि दोनों साथ साथ चल रहे हैं। Minus initial half M capital M upon small M plus capital M V naught square, ये आ गई इनिशियल वेलोसिटी। ठीक, क्लियर? चलिए बढ़िया बात है। ये डेल्टा के आ गया। अब डेल्टा के किसके बराबर होता है बच्चों? Work done by all forces. अब work done by all forces में दिमाग पे जोर डालना, मजा आने वाला है अभी एकदम से। Work done by all force मतलब फ्रिक्शन है, फ्रिक्शन का वर्क दोनों पे होगा, ब्लॉक पर भी होगा, प्लैंक पर भी होगा, दोनों पर होगा। एक्शन और रिएक्शन है फ्रिक्शन। थोड़ा दिमाग पे जोर डालो, कुछ बताया सर ने वर्क एनर्जी थ्योरम। अब देखो मुझसे पढ़ने का फायदा नहीं उठाओगे ना, मतलब प्रीवियस चैप्टर अगर मुझसे पढ़े हैं और आप फिर डिफरेंट तरीके से अप्रोच नहीं कर रहे हो तो मुझसे प्रीवियस चैप्टर्स पढ़ने का कोई फायदा नहीं। दिमाग पे जोर डालो। मैंने आपको बताया था इंटरनल फोर्सेस का टोटल वर्क फ्रेम इंडिपेंडेंट होता है, ठीक बताया था ना बच्चों। अब फ्रिक्शन का स्मॉल एम पर, फ्रिक्शन का कैपिटल एम पर टोटल वर्क मैं किसी भी फ्रेम में निकालूं सेम होगा। यहाँ मुझे ग्राउंड फ्रेम में चाहिए, मैं को उससे मतलब नहीं है, हर फ्रेम में सेम होता है। तो मैं ब्लॉक के फ्रेम में चला गया, इन प्लैंक के फ्रेम में। In plank frame, in plank frame work done by friction on plank अगर मैं देखूं बच्चों तो वो जीरो ही आएगा। प्लैंक के फ्रेम में प्लैंक का डिस्प्लेसमेंट जीरो है, ठीक। और प्लैंक के फ्रेम में ब्लॉक पर फ्रिक्शन ने कितना वर्क किया होगा, म्यू एम जी लगा। और ये अगर एल डिस्टेंस भाई साहब प्लैंक के रिलेटिव चल ट्रेवल करके आए हैं तो बहुत सिंपल है, बराबर minus mu M G force है इंटू एल। ये लीजिए आंसर आ चुका है, बस इतना ही आंसर है बच्चा। एम से एम कैंसिल हो चुका है और एल की वैल्यू आ गई है। एल की वैल्यू आती है V naught square M upon twice of M plus M mu G. ये लीजिए साहब, इस मेथड से किसी ने किया था क्या, जरा वो बताए मेरे को, मैं उसको अप्रिशिएट करके फिर इस क्लास को बंद कर दूंगा क्योंकि माइक की प्रॉब्लम आ रही है, बच्चों को सुनाई कम दे रहा है। नेक्स्ट क्लास से प्रॉपर करूंगा, ठीक है। चलिए टाटा, बाय बाय।